हेलो बेटा, seventh science non-coaching class में हमने कल की क्लास में, साइंस क्लास में साइक्लोन के बारे में पढ़ना स्टार्ट किया था, चक्रवात, ठीक है। बहुत ही हार्मफुल होते हैं, इनके सेंटर में आई होती है, आई की जो डिस्टेंस होती है thirty to ten to thirty kilometre हो सकती है, सराउंडिंग एरिया वन फिफ्टी किलोमीटर के आसपास हो सकता है, ठीक है। और अपने आसपास की जगह को क्या करता है ये, वे प्रभावित करते हैं, ठीक है। अब आता है डिस्ट्रक्शंस काज्ड बाय साइक्लोन्स, ठीक है। क्या क्या इसकी वजह से हमें नुकसान हो सकते हैं, क्या क्या इसके सिम्टम्स हो सकते हैं, वो अब हम देखते हैं। The cyclones are very destructive with strong winds and heavy rain. जो साइक्लोन्स होते हैं क्या लेके आते हैं बेटा, बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चलती है, भारी बारिश होती है, यानी कि इसमें क्या होता है, बारिश होती है वो कंटिन्यूसली होती रहती है, भारी बारिश होती है, रुकती नहीं है। The strong wind push water towards the shore even if storm is hundred kilometre away from the place. जो तेज़ हवाएँ होती हैं वो क्या करती है बेटा, जो पानी होता है उसको हंड्रेड किलोमीटर पहले से ही क्या करने लग जाती हैं, आगे धकेलने लग जाती हैं। This is the first indication of an approaching cyclone. ये क्या होता है बेटा, साइक्लोन को अपने पहुंचने से पहले का उसका क्या होता है, सिम्टम होता है, दिखाई देता है, पहले पता चलता है हाँ ये साइक्लोन की वजह से हो रहा है, ठीक है। The low pressure in the eye region may lift water as high as three to twelve metre. जो आई रीजन होता है यानी कि बीच का सेंटर का जो एरिया होता है वो पानी को कितना लिफ्ट कर सकता है बेटा, ऊंचा तीन से बारह मीटर ऊंचा वो पानी को उठा सकता है। It appears like a water wall moving towards the shore. इसको देख के ऐसा लगता है कि जैसे क्या होगी, पानी की दीवार बन गई है किनारे की तरफ। It causes sea waves several metre in height. इससे क्या होता है, जो वेव्स होती हैं वो क्या होती है, बहुत ऊंची हाइट तक जाती हैं। And such wave hit the low lands of the coastal area. और ये जो कोस्टल एरिया होते हैं, जो लो लैंड्स होते हैं यानी कि नीचे जो कि जो एरिया होते हैं उनको हिट करती हैं। जब साइक्लोन आते हैं तो बहुत ज़्यादा क्या होती है बेटा, बारिश होती है। It causes several loss to life and properties होती है। इसकी वजह से क्या होता है बेटा, बहुत सारी लाइफ और प्रॉपर्टी का नुकसान होता है। Trees are uprooted, houses are collapsed, pole are pulled up, roof of building are blown up and all fixtures get twisted and damaged. ठीक है, जैसे ही अपने पास साइक्लोन से हमारा फेस होता है तो बेटा क्या होती है, जो पेड़ होते हैं वो उखड़ जाते हैं, अपरूट हो जाते हैं, हाउसेज होते हैं वो टूट जाते हैं, कोलैप्स हो जाते हैं, जो पोल्स होते हैं वो पुल अप यानी कि खिंच जाते हैं, नीचे गिर जाते हैं, जो छतों की जो, जो बिल्डिंग्स हैं उनकी छतें क्या होती हैं, उड़ जाती हैं, दूर चली जाती हैं। जो भी फिक्चर्स हैं यानी कि जो भी अपनी फिक्स चीज़ें सब क्या होती है बेटा, ट्विस्टेड हो जाती हैं यानी कि मुड़ जाती हैं या फिर ख़राब हो जाती हैं या फिर क्या होता है उनमें डैमेज हो जाता है। All structure which come in its way are damaged and destroyed. जो भी स्ट्रक्चर इसके रास्ते में आते हैं वो बिल्कुल डैमेज हो जाते हैं और डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। Telecommunication and supply of electricity get disrupted. जो टेलीकम्युनिकेशन है, टेलीफोन लाइंस हैं या फिर इलेक्ट्रिसिटी लाइंस हैं, सब क्या होती है बेटा, इसकी वजह से डिस्टर्ब हो जाती हैं। Continuous heavy rainfall may further worsen and food situation.
जो कंटिन्यूस हैवी रेनफॉल होता है उसकी वजह से क्या होता है बेटा, जो लो लाइंग जो लो लाइंग एरिया में पीपल रहते हैं उनको सेफ़ प्लेस तक पहुंचाया जाता है। तो उनके लिए फिर क्या होता है, खाने की प्रॉब्लम आ जाती है, उनके पास हर एक जो सुविधा होती है उसके पास पहुंचाई जाती है। तो इसमें क्या होता है, बहुत सारी दिक्कतों का उन्हें सामना करना पड़ता है, ठीक है। इसी वजह से क्या होता है बेटा, जो फ्लड जैसी बाढ़ जैसी सिचुएशन आ जाती है, साइक्लोन जहाँ पे भी हिट करता है वहाँ पे ऐसा ही स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। After reaching the land the cyclone become steadily weaker due to the friction with land and shortage of the water. जैसे धरती पे जाता है तो बेटा जो साइक्लोन होता है वो कमज़ोर पड़ जाता है, क्योंकि जो धरती का फ्रिक्ने फ्रिक्शन होता है और जो पानी की कमी होती है, शॉर्टेज होती है, यानी कि धरती पे इतना पानी नहीं होता। ज़्यादातर ये समुद्री एरिया में क्या करता है, तबाही मचाता है। The eastern coast line of India is very much vulnerable to cyclones. जो ईस्टर्न कोस्ट लाइन है, जो ईस्ट वाला जो एरिया है वो क्या करता है बेटा, साइक्लोन से बहुत ज़्यादा नोन है, यानी कि उनको पता है, उनको ये हैबिचुअल हो चुके हैं कि हाँ इस तरह से हमें साइक्लोन को फेस करना पड़ेगा। The west coast is less vulnerable to them. जो वेस्ट कोस्ट एरिया है यानी कि जो पश्चिमी एरिया है बेटा वो लेस नोन है इससे, यानी कि उसमें क्या होता है, इतनी तबाही करके नहीं जाता, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक अपने पास टोर्नेडो पे, ठीक है। A tornado is a violent twisting funnel of wind. बोलते हैं ना हिंदी में, बोलते हैं ना बबूलिया आ गया, बोलते हैं ना हम घर में, तो वो क्या है, टोर्नेडो है, ठीक है। जब वाइंड के साथ जैसे अभी पानी उठता है ऐसे ही क्या होता है, वाइंड का चक्कर बनता है, ठीक है। ए टोर्नेडो is a violent, ये भी जायंट रूपी होता है, यानी कि बहुत भयावह होता है। और ट्विस्टेड फनल ऑफ वाइंड, जो वाइंड होती है वो ट्विस्ट हो जाती है। It is a funnel shaped dark cloud and sink down from a storm cloud from the sky to the ground. ये क्या होता है, फनल शेप होता है, ठीक है। और क्या होता है बेटा, ये स्टॉर्म क्लाउड से लेके और ग्राउंड तक, यानी कि स्काई से लेके नीचे ग्राउंड तक फॉर्म होता है, ठीक है। डार्क इसमें क्या होता है, एयर हमें दिखाई देती है, ब्लैक कलर की एयर हमें इसमें दिखाई देती है। Warm air from the earth surface rises, जब जो गर्म हवा होती है वो क्या होती है, धरती के सरफेस से नीचे से क्या होती है बेटा, हल्की होने की वजह से ऊपर चली जाती हैं। वेल्स अराउंड इट, और इसके चारों तरफ घूमती हैं। And causes very high speed wind, और इससे क्या होता है, बहुत तेज हवा की स्पीड ये फॉर्म कर लेती हैं। Tornadoes are weaker and smaller than cyclone, लेकिन टोर्नेडो क्या होते हैं बेटा, ये बहुत छोटे होते हैं और साइक्लोन से कम तबाही करते हैं। A violent tornado can travel at a speed of about three kilometre per hour. जो बहुत बड़ा जेंट रूपी जो टोर्नेडो होता है, यानी कि जो बहुत बड़ा टोर्नेडो होता है वो क्या करता है बेटा, 300 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से उसकी स्पीड हो सकती है, यानी कि वो ट्रैवल कर सकता है एक घंटे में 300 kilometre. Tornadoes may form within a within cyclone. ये साइक्लोन के थ्रू भी क्या होते हैं, फॉर्म हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि साइक्लोन में साइक्लोन ही आए, साइक्लोन में टोर्नेडो भी फॉर्म हो सकते हैं।
Destruction caused by tornado in India, tornadoes are not very frequent. In diameter, tornado may be small as a meter and large as a kilometer. The funnel of the tornado can suck dust, debris, cars and even houses. India में क्या होता है बेटा, टोर्नेडोज इतने फ्रीक्वेंट नहीं होते, ठीक है, और उनका डायमीटर होता है वो भी बिल्कुल छोटा ही होता है इंडिया में, ठीक है, वैसे ही बहुत किलोमीटर तक के हो सकते हैं। जो फनल बनता है टोर्नेडो को क्या करता है बेटा, जो डस्ट पार्टिकल होते हैं, टूटे फूटे पेड़ होते हैं, हल्के सूखे पेड़ होते हैं, कार्स होती हैं, इवन हाउसेज को भी अपने अंदर खींच के ले जा सकते हैं। देखो बेटा ये दिखा रखे हैं टोर्नेडोज, ठीक है, मैंने अभी बताया ना, भबूलिया बोलते हो ना आप, वो होता है tornado. Safely measure in a tornado. Tornado में हमें क्या करना चाहिए? The safe place in a tornado is a room situated deep inside और underground having no windows और shut down the windows. Tornado अगर आए तो अपने पास बचने के लिए सेफ क्या है बेटा? या तो अंदर हम रूम में रहें या फिर कोई अंडरग्राउंड जगह हो जहाँ पे ना कोई विंडो हो, ठीक है, और या फिर हम विंडो हो तो उसको शट डाउन कर लें। If any and take shelter under table, या फिर टेबल के नीचे हम अपना शेल्टर ले सकते हैं, वर्क बेंच के नीचे, where debris can not reach. In case you are in open area, अगर आप ओपन एरिया में हो, you should blow bow down on your knees protecting head and neck using arms. अगर आप किसी खुले एरिया में तो आप नीचे बैठ जाओ अपने घुटनों पे और क्या करो, अपने हेड और नेक को अपने आर्म्स से क्या कर लो, प्रोटेक्ट कर लो, ठीक है बेटा। तो इस तरह से आपको ये जो चैप्टर आज मैंने पढ़ा है इसको रीड करना है, ठीक है बेटा, और साथ साथ आपको यूटी की प्रिपरेशन है वो रेडी रखनी है।